नमस्कार दोस्तों संजगाट के चैनल पर आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं उन विद्यार्थों के बारे में जो UG Semester 5 का ओनलाइन एक्जामिशन फॉर्म की लफ करना चाहते हैं तो BBMK के द्वारा UG Semester 5 का जो नोटीस है वेबसाइट पर जारी कर दिया है तो उसका जो नोटीस है हम आपको दिखा रहे हैं या UG Semester 5 का नोटीस है जिसमें अस्पस्ट्रूप से लिखा हुआ है कि B.A.B.A.C. Become Semester 5 सत्र 2019-22 ओनलाइन परिश्या परपत्र भरने तखा जमा करने की जो तीती है निम्न परकार है यदि आप बिना बिलम दंड के साथ महाविद द्याले में ओनलाइन एक्जामिशन फॉर्म परना चाहते हैं तो उसका जो डेट है आपका 26 परवड़ी 2022 से लेकर 6 माज 2022 तक भर सकते हैं इसके बाद अगर आप एक्जामिशन फॉर्म फ 2022 से लेकर 10 मार्च 2022 तक है इसमें जो परिछा सूल है आपका निर्धारित किया गया है 6 सुरॉपया और परिछा परवड़ी तक अगर आप फॉम फिलप कर देते हैं तो आपको 6 सुरॉपया ही लगेगा नहीं तो आपको 500 रुपया और भी इसमें इंक्लूड करके आपको प लेप्टोप के मातेम से examination form fill up करना चाह रहे हैं जिसमें वो गूगल में अपना टाइप करते हैं और BBMKU BBMKU टाइप कर इनके वेबसाइट में जाकर जब form fill up करना जारी करते हैं जब examination form में जाते हैं तो वहां पर देखते हैं कि यहां पर blank दिखा रहा है यानि कि आपका जो examination form है नहीं भरा रहा है तो लोगों को काफी परसानी हो रही है कि हम form fill up क्यों नहीं भर बा रहे हैं क्योंकि जब कि बिनोज बिहारी महतों कोलांचन इन्वर्सिटी के तरब से नोटीस भी जारी हो चुका है कि 26 परवरी से आपका examination form fill up होगा लेकिन आपका examination form fill up नहीं हो रहा है जब website पर जाते हैं तो वहां पे blank दिखा रहा है यानि आपका form fill up नहीं हो रहा है जिससे काफी लोगों को परसानी हो रही है तो हम आपको बताना चाहते हैं कि जिस semester 5 का जो नोटीस जारी किया गया था वह पोस्टपन हो चुका है और विनोज बिहारी मातो कुलांचन इंवर्सिटी धनबाद यानि BBMQ के तरब से एक नया नोटीस जारी हुआ है जिसमें असपस्ट्रूप से लिखा हुआ है कि कुछ कॉलेजेज को नामांकर पुरा नई होने के कारण B.A. B.A. C. B. Com. semester 5.7.9.2019 बाइस ओनने परिच्छा परपत्र भनने तर जमा करने की जो तीती है फिर से निधारित की गई है यानि पहले का जो डेट है 26 परवेरी को से जारी किया गया था वो आप पॉस्ट्पन हो चुका है यानि आपको नया डेट से ओनलाइन एक्जामिशन फॉर्म फिलप करना होगा जिसका डेट है आपका 7 मार्ज 2022 से लेकर 13 मार्ज 2022 तक निधारित की गई है इसके बाद अगर आप फिर से एक्जामिशन फॉर्म फिलप करना चाहते हैं अगर किसी कारण बस से आपका छुड़ जाता है तो पांच सुर्पया बिलम दंड के साथ आपको एक्जामिशन फॉर्म फिलप करना होगा उसका जो डेट है आपका 14 मार्ज 2022 से लेकर 17 मार्ज 2022 तक निधारित की गई है और परिछा परपत्र सुल्ख भी आपको 6.500 रुपया यानि आपका कुल टोटल आपका जो फिस है 6.500 रुपया अगर जो डेट है अगर आपका निकल जाता है 13 मार्ज से के बाद अगर फॉर्म फिलप करते हैं 14 परवरी से 17 मार्ज के बीज तो आपको 500 रुपय एक्स्ट्रा फी आपको पे करना होगा ओनलाइन एक्जामिशन फॉर्म के समय ठीक है अब आपको काफी परसान होनी की आउसकता नहीं है क्योंकि आप जो फॉर्म के लफ है 26 परवरी से वह पॉस्ट्वन हो चुका है और नया डेट BBM के दौरा जारी हो चुका है क्योंकि बहुत से कॉलेजेज में अभी नामंकन पुरा नहीं हो आए जिसके कारण उनका जो समिश्टर 5 का एक्जामिशन फॉर्म फिलफ करने में काफी थोड़ा प्रसानी हो रहा है इसलिए अब नया डेट आप लोग के सामने जारी हो चुका है अब आपको 7 मार 2022 से अपने वेब साइट में या साइवेर केफे में जाकर एक्जामिशन फॉर्म फिलफ कर सकते हैं ठीक है अब आपको गवरानी किया हो सकता नहीं है ठीक है दोस्तों यह वीडियो आपको कैसे लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं यदि आपके मन में किसी तरह का प्रस उठ रहे हैं तो हमें कमेंट करें हम आपको उसका जवाब देगे तो हमारी इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना न बुले धन्यवाद